Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में महर्षि swami dayanand saraswati जी के बारे में जानेंगे, जो आधुनिक भारत के समाज सुधारक, ब्रह्मचर्य और arya samaj ke sansthapak थे। इनके बचपन का नाम Moolshankar था। इन्होंने वेदों के प्रचार और भारत को स्वतंत्र दिलाने के लिए मुंबई में arya samaj की स्थापना की थी। ये एक संन्यासी थे। इन्होंने वेदों की सत्ता को सदा सर्वोपरि माना। वेदों की ओर लौटो, ये उनका प्रमुख नारा था। तो जानेंगे इस वीडियो में इनके बारे में। So let us start. Dayanand Saraswati ji का जन्म 12 फरवरी 1824 में Gujarat में हुआ था। इनके पिता का नाम Karshanji Lalji Tiwari और माँ का नाम Yashodabai था। इनके पिता एक कलेक्टर होने के साथ ब्राह्मण परिवार के एक अमीर, समृद्ध और प्रभावशाली व्यक्ति थे। dayanand saraswati का असली नाम Moolshankar था और उनका प्रारंभिक जीवन बहुत आराम से बीता था। आगे चलकर एक पंडित बनने के लिए वे Sanskrit, वेद शास्त्रों व अन्य धार्मिक पुस्तकों के अध्ययन में लग गए। इनके माता-पिता ने इनका विवाह किशोरा अवस्था के प्रारंभ में ही करने का निर्णय लिया, लेकिन इन्होंने विवाह न करने का निर्णय लिया। इन्होंने किसी के विरोध तथा निंदा की परवाह किए बिना भारत के हिंदू समाज में बदलाव करने का ध्येय बना लिया था। जब ये घर से बाहर निकले तब यात्रा करते हुए ये गुरु विरजानंद के पास पहुँचे। गुरु ने इन्हें पाणिनि व्याकरण, पातंजल योग सूत्र तथा वेद वेदांत का अध्ययन कराया। Maharishi Dayanand ने अनेक स्थानों की यात्रा की। इन्होंने हरिद्वार में कुंभ के अवसर पर पाखंड खंडिनी पताका फहराई। इन्होंने अनेक शास्त्रार्थ किए। ये कलकत्ता में बाबू केशवचंद्र सेन तथा देवेंद्र नाथ ठाकुर के संपर्क में आए, जहां इन्होंने हिंदी में बोलना व लिखना प्रारंभ किया। इन्होंने 1875 में गिरगांव मुंबई में arya samaj की स्थापना की। arya samaj के नियम और सिद्धांत कल्याण के लिए थे। संसार का उपकार करना इस समाज का मुख्य उद्देश्य था। वेदों को छोड़कर कोई अन्य धर्म ग्रंथ प्रमाण नहीं है। इस सत्य का प्रचार करने के लिए स्वामी जी ने सारे देश का दौरा किया था। इन्होंने समाज में फैले सामाजिक कुरीतियों और रूढ़िवादी परंपराओं, अंधविश्वास और बुराइयों का विरोध किया, जिससे ये सन्यासी योद्धा कहलाए। इन्होंने स्त्रियों की शिक्षा के लिए प्रबल आंदोलन चलाए। इन्होंने बाल विवाह तथा सती प्रथा का विरोध किया और विधवा विवाह का समर्थन किया।
और इन्होंने दलितों के लिए भी कई कार्य किए थे। इन्होंने कई ऐसे व्यक्तियों से मुलाकात की जो आगे चलकर अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के योद्धा थे। ये व्यक्ति नाना साहेब, अजीमुल्ला खां, बाला साहेब, बाबू कुंवर सिंह थे। जनसाधारण तथा भारतीय सैनिकों में इस क्रांति की आवाज़ को पहुंचाने के लिए रोटी तथा कमल की योजना तैयार की गई थी। इस संपूर्ण विचार विमर्श में प्रमुख भूमिका स्वामी दयानंद जी ने ही निभाई थी। इन्होंने कई धार्मिक व सामाजिक पुस्तकें अपने जीवन काल में लिखी थी, जिनमें प्रमुख सत्यार्थ प्रकाश है। इनकी मृत्यु अठारह सौ तिरासी में हुई थी। उन दिनों ये जोधपुर नरेश महाराजा जसवंत सिंह के निमंत्रण पर जोधपुर गए हुए थे। तो ये थी कुछ प्रमुख बातें स्वामी दयानंद सरस्वती जी से जुड़ी। आई होप आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो। Please like, subscribe and comment.